वेल गाइस, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि 45 साल के उम्र वाले लोग को वैक्सीन लगाना कंपलसरी किया था गवर्नमेंट ने, लेकिन अब न्यूज़ सामने आ रही है कि 18 साल के ऊपर वाले लोग भी अब 1 मई से वैक्सीन लगवा सकते हैं। अब सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा है कि भाई हम वैक्सीन लगवाएंगे कैसे? तो आज मैं आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करने के तरीका मैं बताऊंगा कि कैसे आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे अपना नंबर दर्ज कराने के लिए कि भाई मेरी उम्र 18 साल से ऊपर है, मुझे भी वैक्सीन लगवाना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। तो गाइज़ बहुत ही सिंपल सा तरीका है, मैं आपको बताने वाला हूं। इसके लिए आप किसी भी ब्राउज़र का इस्तेमाल कर सकते हैं और आपको जाना है W W W dot CoWIN dot gov dot in. जैसे आप दोस्तों इस वेबसाइट पे ओपन करते हैं, ओपन करने के बाद आपको इस तरीके का कुछ प्लेटफॉर्म देखने के लिए दिखाई देगा। यहाँ पे आप जैसे scroll डाउन करके नीचे आएंगे तो आपको वहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है register sign in yourself. तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर पूछेगा और आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है और गेट OTP पे क्लिक करना है। जैसे आप गेट OTP पे क्लिक करेंगे आपके मोबाइल पर एक OTP आ जाएगा। उस OTP को आपको वहाँ पे डालना पड़ेगा। अब देख सकते हैं मेरे मोबाइल पे OTP number आ चुका है और मैं यहाँ पे डाल के वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों रजिस्ट्रेशन का दूसरा प्रोसीजर आ चुका है, जहां पे आपको photo ID proof, photo ID number, नाम, जेंडर और डेट ऑफ बर्थ का ईयर मांगेगा। जहां पे फ़ोटो आईडी की प्रूफ की बात करें तो वहां पे आपको अपना आधार कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर पैन कार्ड या फिर passport, pension passbook, NPR smart card, इसमें से कोई भी डिटेल्स डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर डालता हूँ, अपना नाम डालता हूँ जो कि पैन कार्ड में दिया हुआ है। उसके बाद जेंडर स्पेसिफाई करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे ईयर कि कौन से ईयर में मैं बर्थ हुआ हूँ। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ईयर तो डाल दिया, लेकिन जैसे ही मैं यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करूँगा ये यहाँ पे नहीं लेगा, क्योंकि आपको मैं बता दूँ कि इसका जो रजिस्ट्रेशन जो स्टार्ट होने वाला है वो 28 अप्रैल से स्टार्ट होगा। तो मैं वीडियो 27 अप्रैल को बना रहा हूँ तो यहाँ पे नहीं दिखाई देगा, लेकिन प्रोसीजर यहाँ पे भी सेम है। तो मैं यहाँ पे काम करता हूँ कि अपना डेट ऑफ बर्थ मैं थोड़ा पीछे कर देता हूँ। इसे मैं आपको एक रजिस्ट्रेशन करने का प्रोसीजर दिखा दूं कि कैसे आप यहाँ पे आने वाले तारीख में भी अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं वैक्सीन के लिए। अब मैंने यहाँ पे ईयर चेंज कर दिया, अब रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे देख सकते हैं इंडिविजुअल रजिस्टर सक्सेसफुली हो चुका है। अब यहाँ पे डोज वन का जो अपॉइंटमेंट है अभी तक शेड्यूल नहीं हुआ है। आप अपने हिसाब से शेड्यूल कर सकते हैं कौन से डेट के हिसाब से चाहिए। अब देख सकते हैं यहाँ पे मुझे क्लियर एक मैसेज आ चुका है कि मेरे नाम के हिसाब से सक्सेसफुली covid vaccination के लिए रजिस्टर हो चुका हूँ मैं। तो आपके सिटी का जो भी पिन कोड नंबर रहेगा आप वहाँ पे डाल करके सर्च कर सकते हैं।
और अगर वहाँ पे अगर कोई जगह खाली रहेगा अपॉइंटमेंट का तो आप उस जगह को ले सकते हैं फर्स्ट वैक्सीनेशन के लिए। तो गाइस जैसे इंफॉर्मेशन था रजिस्ट्रेशन के बारे में, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादातर लोगों को शेयर कीजिएगा। तो चलिए आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।